दियर स्टूडेंट गुड मॉनिंग कैसे हैं आसा करते हैं आप सब अच्छे होंगे आपका मुश्ट विल्कूम करते हैं हमारे इसेन पर तो तिलका माझी भागलपुन मुसिटी पार्ट वन और पार्ट वन और पार्ट वन पॉस्पॉंडेट एक्जाम किये थे तो बहुत स आप एक्जाम कब तक लिया जाएगा तो मैं चलिए आज की वेडियो मैं आपको बताने वाले हैं कि आपका एक्जाम जल्द ही लिया जाएगा इस पेपर कटिंग के अनुसार जो कि तिलका माझी भागलपुन मुसिटी आज की द्वारा दिया गिया है देखिए इसमें लि करिदारी की जाएगी उन्होंने बताया कि इस महां के आन तक असना तक प्रिच्छा का फिर से सेडूल जारी कर दिया जाएगा बीवी के सथ नियमित करने को लेकर लेकर लंबित प्रिच्छाओं का तिति घोसित की जाएगी इस दिशा में बीवी परसासन काम कर रहा है चा प्रिच्छा के समस्या का समय पर निस्वादान है कुल पती ने खाय कि बीवी के विकास के पर लाने के लिए कर योजना बनाए गई आने वाले दिनों में परभारूप से काम किया जाएगा यानि कि आपका जो पार्ट वन और पार्ट टू का एक्जाम पोस्पोंडेट कर दिया गया था कोफी के थूटिके करां तो अपका एक्जाम देख़े दस दिनों के अंदर एक सेडिल जारे करेगा तो आज आर्थ का वाने कि 19 तारिक हो गया तो 29 तार्फ तक नहीं तो आपका इस से पहली अठाए़ दो को फिर जारी किया जाएगा तिल्का माजी इसमें एक बात ये है कि सबसे पहले किसका एक्जाम होगा, ये बात आप समझ लिए तो देखिए, आपका सबसे पहले पार्टू का एक्जाम होगा, student रजान होगा झाल होक NIK इनका ऑनर्श एक्जाम होगा यानि कि त्यारी में लगे रहे आप टाइम को बिश्ट मत करें आपका एक्जाम जल्दी कंडाइक्ट करवाई जाएगा तो चलिए आज की वीडियो कैसा लगा तो सारे इस्टंटों में सीयर कर दें तो आज के लिए इतना ही अगर जो पहले बार चैनल पर विजीट किया है चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर देंगे तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगर वीडियो अच्छा लगे तो सारे इस्टंटों में सीयर कर देंगे लाइक कर देंगे सब्सक्राइब कर देंगे तो मिलता है अगले वीडियो में एक नई नोटिस के साथ तक तक जाए हिंद जय भारत